आज के इस वीडियो में NFL के Section A technical के क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि attendant grade one Mechanical fitter post के लिए है। तो आइए फ्रेंड्स, अब स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है question number first, bolt nut किस धातु के बनाए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा माइल्ड स्टील, यानी कि बोल्ट नट जो है वो माइल्ड स्टील के बनाए जाते हैं। अब समझते हैं माइल्ड स्टील के बारे में। तो माइल्ड स्टील में जो कार्बन का जो परसेंटेज होता है वो 0.15% से 0.30% होता है। इसमें कठोरता बहुत कम होती है, इसलिए इसे आसानी से फॉर्ज, वेल्ड व मशीन कर सकते हैं। किसे, किसको? तो माइल्ड स्टील को। Next question, question number second, वह धातु जिसमें लोहे के कण नहीं पाए जाते वह कहलाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नॉन फेरस धातु कहलाती है। और जिसमें लोहे के कण पाए जाती है उसे क्या बोलते हैं? तो उसे बोलते हैं फेरस धातु बोलते हैं। Next question, question number third, सबसे भारी धातु कौन सी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑस्मियम। जो ऑस्मियम है वो सबसे भारी धातु है। और सबसे हल्की धातु कौन सी है? तो लिथियम है। Next question, question number fourth, कुछ धातुओं को पतली चादर के रूप में फैलाया जा सकता है, इस गुण को कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आघातवर्धनीयता, यानी कि मैलिएबिलिटी। सोना की सबसे अधिक तथा चांदी की उससे कम मैलिएबिलिटी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, धातु को पतले तार के रूप में खींचने की क्रिया को कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तन्यता, यानी कि डक्टिलिटी। लगभग सभी धातुओं के तार बनाए जा सकते हैं, जैसे लोहा, सोना, चांदी इत्यादि। Next question, question number six, किस धातु के वायर नहीं बनाए जा सकते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कास्ट आयरन। कास्ट आयरन के वायर नहीं बनाए जा सकते हैं। अब समझते हैं कास्ट आयरन के बारे में। यह धातु हार्ड एंड ब्रिटल यानी कि भंगुर होते हैं। यह मेलिएबल और डक्टाइल नहीं होता। कौन? तो कास्ट आयरन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, पारा का अयस्क है।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सीनेबार। सीनेबार जो है वो पारा का अयस्क है। अब इसके बारे में कुछ पॉइंट्स देखते हैं इसी से रिलेटेड। जैसे टीन का अयस्क टीन स्टोन, लेड का अयस्क गैलेना, कॉपर का अयस्क cuprite. Next question, question number eight, haematite, magnetite, limonite, pyrite में सबसे कम लोहा किससे प्राप्त होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पायराइट। पायराइट से सबसे कम लोहा प्राप्त होता है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन, कास्ट आयरन का गलनांक होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1150 से 1200 डिग्री सेल्सियस होता है। किसका? तो कास्ट आयरन का गलनांक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन, मैग्नेटाइट। मैग्नेटाइट में कितने प्रतिशत लोहा पाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 72% लोहा पाया जाता है। किससे? तो मैग्नेटाइट से। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम से मिलता रहे। और चाहते हैं आप इस वीडियो का पीडीएफ तो आप हमारे telegram को ज्वाइन कर सकते हैं। telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। Thanks for watching.
Yeah.